नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सब लोगों का मेरे चैनल पर। फ्रेंड्स, मेरे इस चैनल पे मैं आप लोगों के सामने regularly value for money laptops जो है लाते रहता हूं और मेरी कोशिश ये रहती है पूरी तरीके से कि जो भी मैं लैपटॉप आप लोगों के सामने लाऊं उनकी प्राइसिंग थोड़ी डाइजेस्टेबल हो इंडियन कंज्यूमर के हिसाब से, राइट। ऐसा तो नहीं है कि साल दर साल आप लोगों की दोस्तों जो सैलरी है वो अच्छी खासी बढ़ रही है, लेकिन जो लैपटॉप्स की कीमत है कहीं ना कहीं वो काफी ज्यादा बढ़ रही है। तो इस केस में काफी ज्यादा हम लोगों को पिकी होना पड़ता है और वेल रिसर्च करनी पड़ती है कि कौन सा लैपटॉप जो है हमारे लिए वैल्यू फॉर मनी होगा। वेल, ये सब करने की आपको कोई जरूरत नहीं है, उसके लिए मैं आप लोगों के सामने बैठा हुआ हूं। बिल्कुल मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए। तो आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Honor MagicBook X16 2023 के बारे में। नाउ इसके जो है चार पांच वेरिएंट है, 14 इंच वाले भी वेरिएंट है और 16 इंच वाले भी वेरिएंट है। लेकिन 16 इंच वाले में दोस्तों सबसे जो मैंने वैल्यू फॉर मनी के लिए सिलेक्ट किया हुआ है that is the top end model, जहां पे आप लोगों को एट जीबी रैम नहीं बल्कि सिक्सटीन जीबी रैम जो है यहाँ पे आप लोगों को मिलती है। नाउ इस लैपटॉप के काफी सारे आप लोगों को जो है दोस्तों प्रॉस देखने को मिल जाएंगे और मैं इस लैपटॉप को यहाँ पे कंपेयर करने वाला हूं उसके competition Lenovo IdeaPad Slim three C, Slim three से, जो कि लगभग उसकी प्राइसिंग आप लोगों को उससे जो है थोड़ी बहुत ज्यादा यहाँ पे देखने को मिलेगी। नाउ काफी सारी चीजें जो है इस लैपटॉप के अंदर आप लोगों को अच्छी देखने को मिल जाती है। सबसे पहली बात आ जाती है दोस्तों यहाँ पे मेटालिक कंस्ट्रक्शन। Now personally मैं इस चीज को उतना ज्यादा भाव नहीं देता था, लेकिन जब से मैंने खुद ने मेटालिक लैपटॉप जो है यूज करना चालू किया है, I can easily recommend कि भाई खरीदो, थोड़े बहुत ज्यादा पैसे लगा लो लेकिन खरीदो तो मेटालिक लैपटॉप ही खरीदो। Because दोस्तों लैपटॉप ऐसा है कि इंडियन कंज्यूमर के हिसाब से पांच छह साल कहीं जाना नहीं है। तो अगर आप लोग मेटालिक लैपटॉप खरीदते हैं दोस्तों, जो प्रीमियम फील आप लोगों को मिलती है, जो मेंटल सेटिस्फेक्शन आप लोगों को मिलता है, वो काफी ज्यादा जो है अच्छा आप लोगों को देखने को मिलेगा as compare to the plastic laptop. तो ये लैपटॉप सबसे सस्ता है, मेटालिक लैपटॉप आप लोगों को मिलता है इस प्राइस पॉइंट पे। नाउ ये जो प्राइस पॉइंट आप लोगों को देख रहे हैं दोस्तों, साथ में आप लोग कुछ debit credit card offers use कर सकते हैं। और साथ ही में अगर आपके पास में आपका कोई पुराना लैपटॉप है जो कि आप लोग एनीवे कहीं ना कहीं बेचना चाहते हो, तो बिल्कुल इस चीज को जो है एक्सचेंज में यहाँ पे निकाल लीजिए। दुकान पे मत जाइए, दुकान पे जो है हो सकता है कि वो एक ऐसे रेट बोल दे जो कि आप लोगों का मुंह सुखा दे। इससे बेटर है कि आप लोग यहाँ पे चुपचाप जो है अपने पुराने लैपटॉप को एक्सचेंज कर ले और नए लैपटॉप में जो है अच्छी खासी ऑफर यहाँ पे ले ले। फिर बात आ जाती है दोस्तों यहाँ पे प्रोसेसर की। नाउ इस मामले में मैं काफी ज्यादा स्ट्रिक्ट हूं। The reason being is, मैं आप लोगों को बता देता हूं। देखिए यहाँ पे आप लोगों को मिलता है I five one two four five zero S, so it's basically a 45 watt processor. लेकिन यहाँ पे आप लोगों को देख सकते हैं दोस्तों, जो प्रोसेसर आप लोगों को यहाँ पे मिलता है लेनोवो के आइडिया पैड में, वो मिलता है यू सीरीज का प्रोसेसर। नाउ ये जो यू सीरीज का प्रोसेसर है इसमें दिक्कत सबसे ज्यादा क्या आती है, ठीक है, जहां पे मैंने आप लोगों को बताया दोस्तों यहाँ पे एच सीरीज में 45 वॉट का आप लोगों को प्रोसेसर मिलता है, वहीं यू सीरीज में आप लोगों को जस्ट 15 वॉट का प्रोसेसर मिलता है। नाउ ये जो लैपटॉप है I am assuming कि all-rounder लोग खरीदेंगे, जिन्हें वीडियो क्रिएशन करना है, जिन्हें प्रोग्रामिंग करनी है, जिन्हें मान के चलिए दोस्तों लाइट गेमिंग करनी है या फिर क्वालिटी मीडिया कंजप्शन वीडियोस देखने हैं, वेब सीरीज देखनी है, ठीक है, तो इस लैपटॉप में आप लोगों के सारे काम हो जाएंगे। लेकिन एक चीज बिल्कुल यहाँ पे ध्यान से सुनना, सारे काम आपके एक साथ हो सकते हैं। Whereas Lenovo IdeaPad Slim 3 में आप लोग वो सारे काम बिल्कुल एक साथ यहाँ पे नहीं कर सकते। तो आप लोग चाहते हैं कि means all in one laptop हो जाए जिससे मेंटल पीस आप लोगों को यहाँ पे मिल जाए, तो बिल्कुल इस लैपटॉप को जो है आप लोग यहाँ पे कंसिडर कर सकते हैं। नाउ बहुत सारे लोगों का सवाल ये होगा कि यहाँ पे कोई अलग से एनवीडिया का ग्राफिक कार्ड नहीं है, तो फ्रेंड्स मैं आप लोगों को बता दूं कि लगभग दो साल पहले से जो भी एक्सी ग्राफिक कार्ड वाले, जो इंटेल की तरफ से ग्राफिक कार्ड आप लोगों को लैपटॉप में इनबिल्ट देखने को मिल रहे हैं ना, वो काफी ज्यादा केपेबल हैं। तो इनफैक्ट आप लोग यहाँ पे लाइट गेमिंग भी बहुत ही आसानी से जो है यहाँ पे कर पाओगे। बात करते हैं दोस्तों यहाँ पे रैम की, तो आप लोगों को सिक्सटीन जीबी रैम मिलती है। बैटरी पैक की बात आ जाती है दोस्तों, यहाँ पे 16 इंच का आप लोगों को लैपटॉप मिलता है, उसके अंदर आप लोगों को बैटरी पैक मिल रहा है 60 वॉट आवर का। वेरास जो कंपटीशन है आप लोगों को स्टिल पुराना घिसा पिटा 45 वॉट आवर का जो है बैटरी पैक यहाँ पे प्रोवाइड कर रहा है। डिस्प्ले की बात कर लेते हैं, जिसके मामले में मैं काफी ज्यादा स्ट्रिक्ट हूं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप लोगों को सिक्सटीन इज टू टेन का फुल एच डी प्लस पैनल देखने को मिलता है, साथ ही में 100% एस आर जी बी जो है आप लोगों को कलर वॉल्यूम देखने को मिलता है। वेरास अगर मैं Lenovo IdeaPad Slim 3 की बात करूं तो यहाँ पे कलर वॉल्यूम जो है दोस्तों 100% बिल्कुल यहाँ पे आप लोगों को देखने को नहीं मिलता है। और ट्रेडिशनली सिक्सटीन इज टू टेन जो है, सिक्सटीन इज टू नाइन जो है डिस्प्ले आप लोगों को देखने को मिलेगी, which is useful only if you are watching videos. Otherwise आप लोगों को वीडियोस देखनी है और वेब ब्राउजिंग का भी अच्छा खासा मजा लेना है, देन डेफिनेटली दिस लैपटॉप की जो सिक्सटीन इज टू टेन वाली जो स्क्रीन है that too comes with the 16 inch size, तो ये आप लोगों के लिए काफी ज्यादा जो है दोस्तों आईज के लिए प्लीजिंग हो जाएगी, क्योंकि मैं खुद 17 इंच वाला जो है दोस्तों लैपटॉप यूज करता हूं, LG Gram 17 2021, जिसकी एस्पेक्ट रेशियो सिक्सटीन इज टू टेन है, तो कितना प्लीजिंग लगता है एस्थेटिक वो जो है मैं आप लोगों को यहाँ पे बता सकता हूँ। अपार्ट फ्रॉम दैट दोस्तों सारी चीजें यहाँ पे जो है आप लोगों को प्रॉपर प्रपोर्शन में मिलती है। Nothing is too high in this laptop but everything is in the proper proportion, जिसकी वजह से जो ये जो प्राइस पॉइंट है ना ये बिल्कुल काफी ज्यादा सही है। और मैं आप लोगों को यहाँ पे गारंटी के साथ कह सकता हूं, अगर ये सेम स्पेसिफिकेशन दूसरी कंपनीज जैसी, अ, लेनोवो या फिर डेल लेके आती तो उसका प्राइस पॉइंट लगभग आप लोगों को पचहत्तर हजार के ऊपर देखने को मिलता। सो ऑनर ने काफी स्ट्रेटेजिकली जो है यहाँ पे इस चीज की प्राइसिंग रखी हुई है, आप लोगों को डेफिनेटली इस लैपटॉप को कंसिडर यहाँ पे करना चाहिए। And one thing which I want to tell you is की सपोर्ट, ठीक है, सपोर्ट ये काफी ज्यादा अच्छी चीज है। देखिए यहाँ पे लेनोवो डेल हो गया, एचपी हो गया, ये सब मार्केट में काफी ज्यादा पहले जो है इंडिया में आए, तो इनको कहीं ना कहीं फर्स्ट मूवर का जो है दोस्तों एडवांटेज यहाँ पे मिल गया। और क्योंकि इनके ब्रिक एंड मोर्टार स्टोर काफी ज्यादा जो है आपको देखने को मिलते हैं, तो उनकी वजह से कहीं ना कहीं लोगों को लगता है कि भाई कुछ भी खराबी हो जाएगी तो दुकान में चले जाएंगे। वेरास होता यह है कि आपको दुकान में नहीं जाना पड़ता, आपको जो है दोस्तों सर्विस सेंटर में ही जो है यहाँ पे जाना पड़ता है और इन सर्विस सेंटर्स में काफी ज्यादा भीड़ आप लोगों को देखने को मिलती है। वेरास अगर मैं ऑनर के इन लैपटॉप्स की बात करूं तो देखिए फ्रेंड्स, इनकी जो है फिजिकल प्रेजेंस तो ऑलमोस्ट निल है, ओनली ऑनलाइन प्रेजेंस है। That is why कि इंटरमीडिएट जो मार्जिन होता है वो कट करके भी आप लोगों को यहाँ पे प्राइसिंग यहाँ पे ये लोग प्रोवाइड कर रहे हैं। तो ऐसा नहीं है कि प्रोडक्ट बैड है that is why they are keeping it the pricing low, ऐसा बिल्कुल नहीं है। The reason is only simple कि जब इसको वो फिजिकल स्टोर में बेचना चालू करेंगे तो उनका कमीशन भी जो है ऐड होगा, फिर उसके ऊपर से वो और प्रॉफिट मार्जिन रखेंगे और भी ऐड होगा, तो कहीं ना कहीं उसी में जो है सात आठ हजार रुपए प्राइसिंग इसकी बढ़ जाएगी। वेरास इस लैपटॉप को आप लोगों को एक्सक्लूसिवली ओनली जो है यहाँ पे ऑनलाइन खरीदने को मिल रहा है, that is why they are able to keep this pricing such low. उम्मीद है दोस्तों मेरे इस वीडियो से आप लोगों को काफी ज्यादा वैल्यू मिली होगी। Do consider subscribing to my channel.